क्यों तीस रुपए का पेट्रोल पहुँचा सौ के पार? कब मिलेगी इससे राहत? देखते ही देखते पेट्रोल के दाम कई प्रदेशों में सौ रुपए से ज़्यादा हो चुके हैं। डीजल के दाम भी बहुत पीछे नहीं हैं। जहाँ इंटरनेशनल क्रूड प्राइस पिछले सात आठ सालों में आधे हो चुके हैं, वहीं दूसरी ओर इसी दौरान देश में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 30 से 40 फ़ीसदी का इजाफा हुआ है। आखिर क्यों नहीं घट रहे पेट्रोल डीजल के दाम? क्या है इसके पीछे की गणित? इसको समझने के लिए हमारे साथ दो खास मेहमान हैं। पहले हैं बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता श्री Gopal Krishna Agarwal और पॉलिटिकल एनालिस्ट श्री दुष्यंत नागर। गोपाल जी, मैं आपके साथ शुरू करूँगा। आखिर क्यों पेट्रोल के दाम आसमान छू रहे हैं?
देखिए, पेट्रोल के अभी जो दो तीन महीने की जो स्थिति है उसमें यह है कि पोस्ट कोविड जो सडनली डिमांड सर्ज हुई है, कोविड के बाद एक्टिविटी शुरू हुई, इकोनॉमिक एक्टिविटी, तो उसके कारण <laughs> ग्लोबल जो क्रूड ऑयल प्राइसेस बढ़े हैं, लगभग 250 परसेंट से ग्लोबल क्रूड ऑयल अभी पिछले दो तीन महीने में बढ़े, जिसके कारण उसका असर भारत के क्रूड ऑयल प्राइसेस में भी हुआ है।
क्रूड के प्राइस जो अगर हम 2013 के मुकाबले देखें तो आधे हो चुके हैं, तो उसका इंपैक्ट क्यों नहीं है जबकि दाम बढ़ रहे हैं?
केवल इंटरनेशनल प्राइसेस के ऊपर ही केवल डिपेंड नहीं करता, बल्कि इसमें टैक्स कंपोनेंट भी बहुत ज्यादा है।
वही वही इतना ज्यादा टैक्स कंपोनेंट क्यों है इसमें, जब कोरोना के बाद हमें आपको एक मध्यवर्गीय लोगों को राहत की आवश्यकता है तो टैक्स कंपोनेंट इतना ज्यादा क्यों है?
हाँ, जो पेट्रोल और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पे लगभग 45 परसेंट जो कंपोनेंट है टैक्स का, वह स्टेट गवर्नमेंट्स लेती हैं और उनको जीएसटी के अंतर्गत केंद्र सरकार ने कहा है कि इसे जीएसटी के अंतर्गत ले आए, लेकिन प्रदेश सरकारें उसके लिए भी तैयार नहीं है। और बाकी जो जीएसटी में कलेक्शन है या डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स में केंद्र में जो कलेक्शन हो रहा है वह धीरे धीरे पिछले एक दो साल में काफी कम हो गया है। तो सरकार ने इस वक्त यह पॉलिसी पिछले एक डेढ़ साल से ही अपनाई है कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स जो आम आदमी को ज्यादा मुश्किल लगती है उस पर कोई टैक्स ना बढ़ाया जाए और क्रूड ऑयल में जिस तरह से टैक्स पेट्रोल।
पेट्रोल और डीजल पे बढ़ा के। दुष्यंत जी, सरकार की तरफ से क्या हो रहा है कि टैक्स बजट में कोई टैक्स नहीं लगाया नया, लेकिन पेट्रोल और डीजल से उसकी वसूली कर रहे हैं, तो अल्टीमेटली वो
जो राहुल गांधी साहब बोलते हैं हम दो हमारे दो की सरकार, कॉरपोरेट के लोगों का डेढ़ लाख करोड़ रुपया सर्विस टैक्स कम कर दिया था, सेवा कर जिसको बोलते हैं। और और अन्य भी रियायतें दी गई हैं बहुत सारे उद्योगपतियों को, कई लोगों के लोन माफ़ हुए हैं। अब मैं आपको एक आंकड़ा रखना चाहता हूँ 2014 अप्रैल में 108 डॉलर प्रति बैरल का क्रूड ऑयल था। पेट्रोल की कीमत 71 रुपया और इक्यावन पैसा थी, डीजल की सत्तावन रुपया अट्ठाईस पैसा। आज इकसठ डॉलर प्रति बैरल का क्रूड ऑयल है, पेट्रोल 90 है और डीजल 80 है।
वही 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 पॉइंट है।
सरकार आम आदमी से निचोड़ रही है, वसूल रही है, और जो इनके समर्थक हैं चंद उद्योगपति, उनको फ़ायदा पहुँचा रही
नहीं नहीं, देखिए, ये बिल्कुल गलत बात है। ये देश की अर्थव्यवस्था को ना समझना और उसको गलत दिशा में ले जाने वाली बात है। कौन सा प्राइवेट है सेक्टर है जो जिसकी ऑयल कंपनी है?
है।
सारे तो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है।
सर कैसे हैं?
ओएनजीसी है एचपीसीएल है इंडियन ऑयल कंपनी है, सारी पब्लिक सेक्टर है।
नहीं प्राइवेट प्राइवेट भी प्राइवेट प्लेयर्स भी हैं।
प्राइवेट है, प्राइवेट भी है, प्राइवेट भी है।
प्राइवेट का नहीं, वो केवल डिस्ट्रीब्यूशन में, एक्सट्रैक्शन और उसमें नहीं है।
हाँ।
जो नहीं, एक और बात है कि आप
नहीं सर, जब से आपकी सरकार बनी है, आपने कॉर्पोरेट पे कौन सा एक्स्ट्रा टैक्स लगाया?
सर्विस टैक्स का आपने बताया, सर्विस टैक्स तो आम जनता से कॉर्पोरेट्स का थोड़ी था, वो तो
कुछ नहीं लगाया आपने, आपने टैक्स घटाया।
लेकिन लेकिन
जीएसटी के अंतर्गत
सर
लेकिन गोपाल जी
किया।
डेढ़ लाख रुपए का सीधा, डेढ़ लाख करोड़ का सीधा फ़ायदा हो गया।
एक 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 आरोप बहुत सीधा सा हमेशा सरकार पे लगता है कि नंबर एक, ये कुछ कॉरपोरेट घरानों को बेनिफिट पहुंचाना चाहते हैं।
कौन से?
सर
पहली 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 चीज़, कहाँ लोन माफ़ कर रहे हैं, एनपीए कर रहे हैं, और दूसरी तरफ़ हम आम आदमी को प्रेशराइज किया जा रहा है।
नहीं नहीं, देखिए, जब हमें पेट्रोल को समझना ना, ये इंटरनेशनल कॉम्प्लेक्सिटीज को समझनी चाहिए। सरकार ने इन, इन्होंने नहीं नहीं, आप भारत की स्थिति समझिए ना।
सर, इंटरनेशनल प्राइस तो साठ रुपए।
कांग्रेस ने क्या किया यूपीए ने पिछले दस, जब ग्लोबल प्राइस बढ़ रहे थे, इन्होंने सब्सिडाइज किया और ऑयल कंपनियों को ऑयल बॉन्ड बॉन्ड इश्यू कर दिए। ना उसको बजट में प्रावधान किया, ना उन कंपनियों को पैसा दिया। डेढ़ लाख करोड़ का, ये कहते हैं कॉर्पोरेट, अरे ये जो कांग्रेस ने यूपीए में ऑयल बॉन्ड इशू किए, वो आज हम अभी भी चुका रहे हैं। जो ऑयल कंपनीज़ को इन्होंने सब्सिडाइज कर दी, जो कह रहे हैं कि 108 रुपए ग्लोबल प्राइस था और हम इकहत्तर डॉलर में दे रहे थे, तो वो बीच का जो 30-40 डॉलर का ये सब्सिडी तो ऑयल कंपनी को ये बॉन्ड इशू कर रहे थे, वो हम डेढ़ लाख करोड़ आप चुका रहे हैं।
हाँ दुष्यंत दुष्यंत जी दुष्यंत जी,
सर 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 मैं मैं इनका भी नैरेटिव अभी बता देता हूँ। दिवंगत वित्त मंत्री श्री अरुण जेटली जी ने पार्लियामेंट में कहा था, जब पेट्रोल प्राइस 28 डॉलर प्रति बैरल तक गए तो विपक्ष ने कहा कि भाई आप तेल के दाम कम करिए। उन्होंने कहा भाई अभी हम कम नहीं कर रहे हैं, जो हमारा एक बफर होगा, जब रेट बढ़ेंगे क्रूड के तो हम इसमें एडजस्ट करेंगे। भाई वो वादा कहाँ गया आपका?
डीजल के प्राइसेस से हर चीज़ के दाम पे असर पड़ता है और पेट्रोल एक मध्यवर्गीय आदमी के जीवन पे बहुत असर डालता है। अगर आपने एक कोई नया टैक्स इंट्रोड्यूस नहीं किया, लेकिन पेट्रोल के दाम अगर आप बढ़ाते जाएँगे तो कहीं ना कहीं उस पर इंपैक्ट होगा।
एक तो ऑयल बॉन्ड का मैंने इशू बताया, दूसरा ये मार्केट फोर्सेस के ऊपर ऑयल प्राइसेस को करने का ओपन मार्केट में कंट्रोल प्राइसेस से हटा के वो यूपीए ने 2010 में लेके आए थे, वो वो भी नहीं जवाब देना। तीसरी बात यह है कि आज सरकार ने पूरी तरह से जो जीएसटी के अंदर हम चाह रहे हैं स्टेट्स वाले ले आए, स्टेट्स जीएसटी के अंदर इसको नहीं लाने, वही लॉन्ग टर्म सोल्यूशन है।
हम्म।
मैक्सिमम हमारी इकोनॉमी पे अगर इफेक्ट करता है नेगेटिव, वो है पेट्रोल और डीजल का इंपोर्ट। 80 परसेंट हमारी खपत हम इंपोर्ट करते हैं। सरकार चाहती है कि ऑल्टरनेटिव फ्यूल पे चले जाएं, ग्रीन फ्यूल में चले जाएं, रिन्यूएबल एनर्जी में चले जाएं, तो धीरे धीरे इलेक्ट्रिक मोटर व्हीकल्स के लिए इस तरफ भी आप देखिए हाइड्रो पावर कितना हम जनरेट कर रहे हैं, थर्मल पावर से फॉसिल फ्यूल को धीरे धीरे सरकार की पॉलिसी में कम करते जा रहे हैं ताकि कंजम्पशन कम हो और लॉन्ग टर्म बेनिफिट हो
लेकिन इसमें मेरे दो सवाल हैं गोपाल जी। पहला ये है कि क्या आप लोग ये चाह रहे हैं कि पेट्रोल के दाम हम इतना बढ़ा दिए जाएं कि लोग इलेक्ट्रिक कार्स की तरफ या किसी ऑल्टरनेट ऑल्टरनेट ऑप्शन के पास जाएं?
एनर्जी पे।
नंबर दो, ऐसा क्यों होता है? ये सबका आरोप है कि जब भी भाजपा पे कोई भी आरोप लगता है, एनडीए गवर्नमेंट पे कोई भी आरोप लगता है, वो हमेशा 2014 के पहले की बात कोई लाके अपना पल्ला झाड़ते हैं।
नहीं नहीं, अपना पल्ला नहीं झाड़े। मैंने पहले बताया कि इसमें टैक्स का बहुत बड़ा कंपोनेंट है। टैक्स कंपोनेंट तो अभी हम ले रहे हैं, जो करंट वर्तमान में स्टेट और सेंटर ले रहे हैं, लेकिन जो ऑयल बॉन्ड की लाइबिलिटी है सवा लाख करोड़ की, वो तो हम पे कर रहे हैं, ये तो फैक्ट है ना, ये आरोप तो नहीं है। दूसरी बात यह है कि आप ऑयल प्राइसेस को देखने के लिए कई फैक्टर्स है ना। आप आज जो इन्फ्लेशन है, आपने कहा महंगाई की बात है, महंगाई आज जब यूपीए की सरकार थी तब महंगाई का दर 10 प्रतिशत की थी, आज 4.2 परसेंट है।
गैस का प्राइस तीन सौ अट्ठानवे रुपए था यूपीए की सरकार के दौरान, आपके यहाँ सिलेंडर मिल रहा है सात सौ कुछ का।
पेट्रोलियम प्राइसेस
तो सर ऐसा नहीं है, महंगाई आपके समय में बढ़ी है। और रही बात नई तकनीकी की,
तो अभी इन्फ्लेशन फिगर तो 4.2 है,
अच्छा दुष्यंत जी, एक चीज आप अगर देखें, आपका आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, जब भी बीजेपी पे कोई आरोप लगता है तो वो तुरंत यूपीए की कमियां गिनाने लगती है, पिछले सत्तर साल का इतिहास बताती है।
जी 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 बिल्कुल
70 का नहीं, हम तो 2010 का ही बता रहे हैं।
नहीं, इनकी कृपा है, ये सत्तर साल का बताते हैं, वरना दो सौ साल का भी बता सकते हैं, ब्रिटिशर्स को भी जोड़ सकते हैं। सरकार का हमेशा गलत तरीके से और गलत कामों को बचाते हैं। भाई गैस का जिस प्रकार से आपने दाम बढ़ाया है, सवा सौ रुपए की चोट की आपने पिछले एक महीने में, आपने अन्य सब्सिडियां खत्म कर दी, लोग जाएं कहां, नौकरियां घट रही हैं।
आर्थिक
एक आखिरी सवाल, इससे राहत कब मिलेगी?
एक तो होता है तात्कालिक चीजें करो, एक है लॉन्ग टर्म प्लानिंग के साथ अर्थव्यवस्था को मजबूत करना। अगर आप ओवरऑल जो फ्यूल डिपेंडेंस अगर देश की कम होगी पेट्रोल और डीजल पे और रिन्यूएबल एनर्जी, ऑल्टरनेटिव एनर्जी पे होगी, तो देश की अर्थव्यवस्था में एक मजबूती आएगी।
दूसरा, जो मिडिल इनकम की बात है, मिडिल क्लास की बात है, उसकी व्यवस्था के लिए सरकार ने इंफ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ, एजुकेशन, ऐसे जो जन कल्याणकारी योजनाओं के द्वारा सरकार को बहुत सारे आवश्यकताएँ होती हैं जिनकी पूर्ति के लिए रिसोर्सेज चाहिए। डायरेक्ट टैक्स कम किया है, इनडायरेक्ट टैक्स कम किया है, जीएसटी के अंतर्गत हमने इतना टैक्स कम कर दिया, प्रदान करने का एक
जी।
दो सौ उनचास सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम हैं, जिसमें से सरकार ने फैसला किया 24 रखेंगे, बाकी सबको बेच देंगे।
रोड मैप है।
हम्म।
इतनी बड़ी सेल लगाने के बाद भी क्या आपका मतलब आवश्यकताएँ पूरी नहीं हो रही?
मैनेजमेंट है।
अपने लक्ष्य को हासिल करने में नाकामयाब रही है, बल्कि लोगों को रियायतें देने में भी नाकामयाब साबित हुई है।
तो आप लोग हमारे स्टूडियो आए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। इंतजार कीजिए खबरों के पंचनामा के अगले एपिसोड का, क्योंकि यहाँ हम रखते हैं हर खबर पे पैनी नजर। नमस्कार।